शाकुर जी को भारत रत्न दिया गया उसके लिए मैं सभी देस्वासियों को बढ़ाई देता हूँ और साथ ही साथ बहुजन नायक माननेवर कांसिराम साहब को भी भारत रत्न दिया जाए इसकी मांग करता हूँ और जो आने वाली 31 जनवरी को बामसेफ के मादन से एलेक्षन कमिशन उपिनिया का जो घेराव हो रहा है उस गेराओं का हम समर्थन करते हूं और हम सारे साथी पूरी ताकत के साथ उसमें सामिल होंगे कारे करता हूं सही पूरे देश के लोगों से आवान करते हैं कि 30 जनवरी को वो लोग दिल्ली में उस मुहिम में सामिल हो ताकि बैलेट पेपर को वापस लाया जा सके इसके इसक कुछ ऐसे तत्थे हैं जो हमारे सामने आये हैं जो हमने बारी किसे अधिन किया इवियम के बारे में अधिन करने के बाद जो चीजे सामने आई हैं हम तो समझते थे की यह जो मसीने हैं इवियम है इसको बी एल या इसी आईल ने बनाया है लेकिन एक्चुली जो सोफ्ट्वे जो डवलब किया जाता है उसको बनाने का जो काम कर रहा है वो टेक्निकल एक्सपर्ट कमीटी है और टेक्निकल एक्सपर्ट कमीटी में एमिनेंट प्रोफेसर्स हैं IIT के उन IIT के प्रोफेसर हैं जिस IIT के अंदर देश के दलितों पिछडों आदिवासियों के साथ जो बच् कई बार suicide करते हैं तो जहां इस तरह के जाती वादी मानसिक्ता वाले professors हैं जहां जालबून के उन बच्चों को इंटरन एक्जाम में कम नमबर दिया जाते हैं फेल किया जाता है उनको demoralize किया जाता है और ऐसे professors ऐसे eminent professors उसे election commission of India की technical expert committee के member है और वो technical expert committee है जो software develop करती है और जो ये ECIL और BL है ये तो hardware बनाती है ये तो उसको assemble करती है तो हमें जो बाकी तथे पता लगे है वो ये पता लगे है कि जो control unit है उसका software technical expert committee बनाती है और वो committee उस software में ही ये तया कर देती है कि इसको जिताना है ये technical expert committee के हाथ में अगर technical expert committee पहले से विनोवर कर ली जाए उनको खरील लिया जाए या किसी भी तरीके से influence में ले लिया जाए तो जब वो software develop करते हैं software में ही अगर वो चाहे तो ये तया कर सकते है कि कि इसको जिताना है लेकिन इसको जिताने का खेल जो सबसे बड़ा खेल है वो बिना timer के संबब नहीं है इस machine के अंदर EVM के अंदर जो control unit है उसके अंदर बकाइदा एक timer लगा हुआ जिसमें पुरा time date दोनों चीज होती हैं और अगर time और date ना हो तो वो गड़बड करना मुश्किल है मैंने इसको बड़े बारी की से पढ़ा है और उसके अधार पर मैं आपको बता रहा हूँ कि ये swap कब होनी है कब वोट को swap करके किसको देना है ये वाला काम अगर software के अंदर डाल दिया गया लेकिन अगर उस EVM के अंदर timer ना हो अगर time clock ना हो जिसमें date और time set किया जाता है तो किस वक्त वोट को swap करके किसको देना वो संबब नहीं है मैं पूछना चाहता हूँ ये मसीन अगर calculator का काम करते तो इसमें timer की जरूरत क्या है चुकि जब वोट पढ़ता है तो बकायदा किस वक्त वोट चालू हुआ पढ़ना कब वोट पढ़ना खतम हुआ टोटल कितना वोट हुआ उसका बकायदा पेपर पे भी manual तरीके से उसको maintain किया जाता है तो उस machine के अगर टाइमर की जरूरत क्या है उसमें clock की जरूरत क्या है और वो ऐसा टाइमर है जिसको वोटर नहीं देखता वो election commission के अधिकारी जिसके हाथ में control unit होती है केवन वो देखता है चुकि जो वोटर है वो तो सीधा जाके जो key board है जो ballot unit है वो तो जाके सिर्फ बटन दबाता है और ballot unit में कोई नमर नहीं होता उसके अंदर A, B, C, D होते है और अगर candidate Z से जादा number तक खड़े हो जाए तो election commission of India नहीं ऐसे कर रखा चुकि फिर गड़बड़ी नहीं हो सकती इसलिए फिर वो दो मसीने लगाने से भी काम नहीं चलेगा उसके बाद वो क्या करते है कि ballot से चुना होगा यानि जो letter English के A से Z तक अगर उस letter से जादा संख्या में चुनाव लड़ने वाले उम्मीदवार अगर आ गए तो election commission of India की guideline के हिसाब से चुनाव फिर E.V.M से नहीं होता है बैलेट से चुनाव होता है तो सारा खेली है चुकि वो जो ballot unit है वो उसमें केवल A से Z तक के नंबर के जितने candidate खड़े हो नंबर डलता है एक, दो, तीन एक दबाया तो वो control unit को information ballot unit देती है और वो A, B, C, D इस तरीके से उसमें marking होती है तो वो A दबाया तो A का सूचना उसको देगा control unit को और control unit में वो दर्ज हो जाएगा लेकिन होता है क्या है कि जो उसके बाद जब लोग अपना nomination फाइल कर देते हैं उम्मीदवार और nomination वेड्रो होने की date के बाद उसके बाद election commissioner of India के engineers जो कोई जरूरी नहीं की सरकारी आदमें जो कोई private technical expert भी हो सकता है वो hire किया हो आदमी भी हो सकता है वो आकर वो उस machine के अंदर चुकि उसमें एक memory होती है और दूसरा जो दो चीज जो वो करता है वो होता है time file बनती है और एक candidate file होती है वो जो expert आता है जो चुनाव की date से एक्दम पहले जब time video जब video की date खतम हो जाती है और final हो जाता है कितने उम्मीदवार किस किस party के चुनाव मैदान में बचे हैं उसके बाद जो machine में वो डालते हैं वो एक तो time file डालते हैं और एक candidate file डालते हैं ताकि किसको vote दिया जारा वो उसमें आ सके लेकिन असली बात जो है वो software जो उधर डिजाइन किया गया technical expert committee में और technical expert committee को अगर influence कर दिया गया और उसने अगर वहीते कर दिया किसको जिताना चुकि ये विश्वास कहां से आता है कि इस बार 300 से जादे जितेंगे इस बार 400 से जादे जितेंगे ये confidence कहां चाहता है ये confidence से वही कह सकता है जिसको पता है कि उसने influence करके technical expert committee के मादम से उसके अंदर software वो develop करवा दिया है कि उन्हों उस party को इतने चुराव में इतने वोटों से जिताना है अभी आपने देखा हो कि पिछले दिनों ये समझ लीजिए कि जो आम वोटर का वरोसा है जिस वोटर के वरोसा को कायम करने की जिम्मेदारी election commission of India की है तो वो जो वोट की उसकी चोरी हो रही है उसको बिल्कुल doubt उसका पक्का होता जा रहा है कि इस चुनाव के मादम से उनके वोट की चोरी हो रही है उसको उसको पर वरोसा नहीं पैदा हो रहा है तो ये जिम्मेदारी तो इनकी है और दूसरा doubt इसलिए और ज़्यादे मजबूत हो जाता है चुकि जब सुप्रीम कोट ने वेवस्ता दे दी कि election commission का गठन कि तीन जो सदस्य कमेटी होगी एक परदानमंत्री होंगे एक opposition के लीडर होंगे और एक सुप्रीम कोट के चीप जेस्टिस होंगे लेकिन माननी है मोदी जी ने संसत के मादम से एक कानून लाइक उसको बदल दिया और अब उस तीन सदस्य कमेटी में दो सदस्य केंदे सरकार के होगे एक परदानमंत्री जी होगे और एक उनके law minister होगे एक लीडर वोईशन होगे यानि जिसको election commissioner वो बनाना चाहेंगे वो उसको बनाएंगे और वो उनके influence का आदमी हो सकता है इससे possibility को ruled out नहीं किया जा सकता इसलिए हम निवेजन करते हैं election commissioner for India से देश के रष्टपती जी से कि वो इसमें संग्यान ले और मानी ने सर्वोची नहाय लेके मुक्षिन एदिस से उनके company जजिस से भी हम निवेजन करते हैं कि वो इसमें संग्यान ले उसमेबस्ता को कायम करें और जो ये कानून लाया गया संसत के द्वारा उसको नलन वोईट डिकलर करें अब मैं चाहूंगा चुकि जो RTI से information करेक्ट करके बहुत सारी सचाई हमारे बानुपता सिंग्जी एड़ोकेट लेके हैं वो रखें उससे फ़र एक बात और मैं आपको बता दूँ कि पिछले चुनाओ में आसाम के एक डाटा आप देखें जिसके वेसे डाउट और ज़्यादा बढ़ जाता है इसमें आसाम के दीमा हसाओ जिले में एक बूत पर थे केवल 90 वोट 90 मदाता थे लेकिन EVM में वोट पड़े 171 और इसने फिर चुनाओ आयो कि पाच अफसर सस्पेंड किया एक सन कमिशन ने फिर कैसे वरोसा करें ऐसी EVM पर और दूसरा डाटा है मद्यपरदेश के 36 गड़का वह बसपा के केंडिडेट खड़े हुए वहीं उनके रिष्टेदार रहते थे गरवाले रहते थे लेकिन उस खुद अपने उनके वोट से उनको एक भी वोट नहीं मिला उनका खुद का वोट का गया तो ये सारे डाटा जो हमारे पास आरे हैं जगे-जगे से उसे बात साबित हो जाती है कि Election Commission of India क्यों इतना जिद्धी हो गया है क्यों वो EVM से चुनाव कराने पर क्यों आमादा है क्यों भारते जनता पार्टी के वरिष्ट नेता एहम होम मिनिस्टर ये कह रहे हैं कि इस बार 400 पार क्यों भारते जनता पार्टी के बड़े नेता कह रहे हैं और इसके सासाद लास्ट में एक बात कहूंगा ये सब लोग जैसे राममंदिर वाला मुद्ध हुआ कभी कोई सा मुद्ध लाते हैं ये सब एक माइंड सेट बनाने के लिए ताकि जो खेल ये खेल रहे हैं उस खेल को उसके द्वारा कवर किया जा सके इसलिए ऐसा खेल चला जा रहा है अब मैं निवेदन करूँगा बानुजी से वो आए और जो RTI से सूचना लेके वो जिस नतीजे पर पहुचे वह आपके सामने रखेंगे देश प्रदेश की हर छोड़ी बड़ी ख़बर के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चैनल RTI News 24 और पेल आइकन दबाना ना भूलें जिससे हर ख़बर आप तक पहुचा सके हम सबसे पहले